हेलो गाईज मैं हूँ अमित और अब सब का बहुत बहुत स्वाइब है स्पोर्ट शाला में गाईज आपको एक चीज मुझे लगा कि बताना बहुत जरूरी है जल्दी से आपने वीडियो का टाइडल तो पढ़ी लिया होगा हमारा जो रैकेट था योनिक्स का नैनोरे 7000i वो टूट गया है यहां से आप देख सकते हैं और इसलिए मुझे लगा कि आपको ये चीज बताना बहुत जरूरी है क्योंकि कुछ लोग जो हैं ये रैकेट खरीदने के सोच रहे होंगे मैं ये नहीं कहा रहा कि रैकेट खराब है लेकिन फिर भी बताना मेरा फर्ज बनता है क्योंकि पैसे मैंने भी दिये थे पैसे आप भी देंगे अगर इस रैकेट को आप खरीदेंगे बिल्ट इसके अंदर आई थी, वो string टूट गी थी इसकी लगभग एक महीने के बाद में, लेकिन मुझे उस चीज से कोई problem नहीं थी, क्योंकि जो string इनके साथ में आती है, पहले से लगी हुई medium low range racket के साथ में, सस्ते racket के साथ में, वो जो है कुछ अच्छी नहीं होती है, टूर जाती है बहुत जल्दी, काफिलों की चल भी जाती हो लग बात है, लेकिन जनरली जो है वो इतनी strong नहीं होती, तो इसी लिए जो है मैंने इसके अंदर नई string डलवाई, यो नेक्स की, जो की डली 600 रुपए की तो ये racket मुझे टोटल पढ़ गया, 600 प्लस 1200 रहने की लगभख 1800 रुपए का, साथ में मैंने इसमें ग्रिप भी डिलवाई, 70 रुपए की तो ये लगभख 1900 रुपए के आसपास हमें ये racket पढ़ गया, अब इसको मैंने दो महीने यूज़ किया, और अभी फिलाल मैं इसको खेल रहा था इससे, सिंबल ही खेल रहा था, मैंने स्मेश मारा, स्मेश जादा तेज भी नहीं था, बहुत तेज नहीं था, और ये एकदम से यहां से तूट गया, उससे पहले इसमें कोई band नहीं था, इसके अंदर कोई crack नहीं था, बस एक ही जटके में जो है, इस तरीके से तूट गया, एक आवाज आई जोर से, बिल्कु तूटने की, तो अब क्या कर सकते हैं, तूट गया, यहां से तो कोई काम कर नहीं है, तो अब बात करते हैं, इस racket के सबसे पहले, तो performance की, जब तक यह चला, तब तक कैसा चला, तो अगर बात करें कि इसका performance, इसका power, इसका speed वगएरा, तो सब कुछ बहुत अच्छा है, उस चीज़ से दूस्तों मुझे कोई शिकायत नहीं थी, इस racket के, मैं खुशी था कि racket जो है, बहुत अच्छा perform कर रहा है, और बाकी racket के comparison में, मुझे ये जो है, काफी अच्छा लगता था, मेरा हाथ भी जएड हो गया था, वेट जो है, इस racket का, काफी light weight है, इसलिए इसकी handling काफी सही थी, और साथ ही साथ में string का tension था, वो भी ठीक था, तो इस तरीके कोई दिक्कत मुझे नहीं थी, लेकिन जो परिशा नहीं आई, वो एक तो आप देखी सकते हैं, टूड गया तो कोई काम का ही नहीं है, और एक छोटी minor problem मुझे ये भी आए, कि इसका जो color है, वो उड़ गया थ है, वो उड़ तो नहीं रहा है, तो इस record का color है, वो भी थोड़ा जल्दी उड़ता है, अगर हम बात करें, खेल के performance की, तो वो मैंने आपको बता दिया, कोई दिक्कत उसमें नहीं है, तो अब दोस्तों बात आती है, कि वो तो ठीक है, performance तो अच्छा है, आपने बता दिया और मेरा racket जो है, वो तूट गया, तो इस चीज़ को भी आपको consider तो करना होगा, आप इसको भूल नहीं सकते कि जो racket है, वो अभी तक चल रहा है, क्योंकि दो महीने में racket तूट गया, तो कुछ ना कुछ हो सकता है, ये वाला जो piece है, particular, ये कुछ defective हो, यहां पर इसमें पह जो की है, योनेक्स का नेनोरे, 6000i, इसके अन्बॉक्सिंग मैंने नहीं की, तो ये जो racket है, इसके अंदर आप string देख सकते है, natural जो इसके अंदर आई थी, वो वाले ही string है, मुझे दूसरी डलवानी पड़ेगी, क्योंकि काफी जो है, ये string अभी कमजोर हो चुकी है, कहीं स इसे भी तूट सकती है, तो मैं सोच रहा हूँ कि इसमें पहले string डलवा लेते हैं, और इस racket का जो है, एक review भी आपको मैं थोड़ा से खेलने के बाद में दे दूँगा, actually मैं सोच रहा था कि, जो ये वहला racket है, 7000i, इसका एक review बनाएंगे, लगपक ठाई-3 महीने खेलने क बाद में कि कैसा चलता है, आपको क्या-क्या फायदे होंगे, क्या नुफसान होंगे इसको खरीदने के, लेकिन उससे पहले ही ये तूट गया, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि ये racket आप मद लीजिए, आप इस racket के साथ में जा सकते हैं, क्योंकि ज्यादा महंगा नहीं है, अच्छा चलता है, परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, इस racket से तो अच्छा है, ये मैं कहूँगा, जो 6000 आए है, और एक कार्बोनेक्स का जो रेकेड आता है, इसका उससे भी ये वाला जो है अच्छा है, ये वाला, जो कि टूट गया है, बस इमें प्रॉब्लम यह आए कि यहां से तूट गया, हो सकता आपका वाला जो है, ना तूटे, लेकिन आप अपने हिसाब से जो है, आप देख सकते हैं कि आपके लिए क्या चीज़े करना ज्यादा सही रहेगा, तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आई होगी, और कौन सा रेक है तो इसे जरूर से लाइक कीजीगा, शेयर कीजीगा, और हमारे चैनल स्पोर्ट शाला को जरूर से सब्स्क्राइब जीगा, तो चलिए फिर मिलते हैं आगली वीडियो में तब तक के लिए, नमस्कार.